प्यारे बच्चों, कुछ काम हम कदीम ज़माने से तकरीबन हज़ारों सालों से करते आ रहे हैं और इन कामों से हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदे भी हासिल हुए हैं। जैसे हम दूध से दही तैयार करते हैं, दूध से छाछ तैयार करते हैं, इसी तरह से और बहुत सारी चीज़ें जो हम कदीम ज़माने से करते आ रहे हैं उनसे हमें बहुत सारे फ़ायदे हासिल हुए हैं। लेकिन इन कामों के पीछे छुपे हुए साइंस से हम ला इल्म थे, लेकिन आज इन कामों के पीछे छुपे हुए साइंस का हमें इल्म हो चुका है और उसी साइंस की मदद से हम इन कामों को और ज़्यादा बेहतर ढंग से अंजाम दे रहे हैं और इनसे ज़्यादा फ़ायदे हासिल कर रहे हैं। ये तमाम ही काम हयातियाती टेक्नोलॉजी यानी बायोटेक्नोलॉजी की वजह से मुमकिन हुए हैं। हयाती टेक्नोलॉजी की अगर हम तारीफ देखें तो हयातियात और टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके इंसानी फलाह व बहबूद की कोशिश करना, इसे हयाती टेक्नोलॉजी कहा जाता है। आज हयाती टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हर शोबे में हो रहा है। आज जिस सबक का मुताला हम करने जा रहे हैं इसका नाम है हयातियाती टेक्नोलॉजी का तारुफ़, और इस सबक में हम हयाती टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल नसीज परवरी, काश्त और मवेशी पालन में किस तरह से किया जाता है इसके बारे में मालूमात हासिल करेंगे।